ये उड़ान है हमारी, ये आसमां हमारा, ये छलांग है हमारी, ये मैदान है हमारा। ये अरमान हमारे, ये हौसला हमारा, ये पहचान हमारी, ये साहस हमारा, ये जिद है हमारी, सारा जहां हमारा, उड़ने की ये हमारी, खुला आकाश हमारा।
नमस्कार, मैं सोनाली आपका स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ हमारे खास कार्यक्रम Khula Akash में। दोस्तों, स्वच्छता ही सेवा पखवाड़ा चल रहा है और पूरे देश में इस पखवाड़े को चलाया जा रहा है। 17 सितंबर से 2 अक्टूबर तक चलाए जाने वाले इस पखवाड़े में पूरा देश बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहा है और इस पखवाड़े का इस बार का जो थीम है वो है स्वभाव स्वच्छता, संस्कार स्वच्छता। इस अभियान के तहत शहरी और ग्रामीण क्षेत्र में जन जागरूकता फैलाई जा रही है, स्वच्छता प्रबंधन को लेकर बड़े पैमाने पर मुहिम चलाई जा रही है। स्वच्छता ही सेवा विषय पर हम बातचीत करेंगे। हमारे साथ आज दो खास मेहमान जुड़े हुए हैं जो इस मुहिम को लेकर काफ़ी ज़्यादा कार्य कर रहे हैं अपने अपने क्षेत्रों में। सबसे पहले उनका परिचय आपसे कराते हैं। हम हमारे साथ है भरदील ओझा जी। भरदील ओझा जी राज्य संसाधन सेवी लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान के सदस्य हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका भरदील जी हमारे कार्यक्रम Khula Akash में। स्वच्छता ही सेवा अभियान को लेकर भरदील ओझा जी किस तरीके से मुहिम चला रहे हैं, आइए देखते हैं।
निपटान करेंगे। स्वच्छ, सुंदर, समृद्ध गांव के लिए संकल्पित होते हैं। जय स्वच्छता।
स्वच्छता ही सेवा मिशन पूरे देश में बड़े पैमाने पर चलाया जा रहा है। राज्य संसाधन सेवी लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान भी इस मिशन को हर क्षेत्र और हर घर तक पहुंचाने की कोशिश कर रहा है। लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान से 2017 में भरदील ओझा जुड़े और तब से अब तक ज़मीनी स्तर पर इन्होंने कई कार्य किए। मुख्य तौर पर इस अभियान के प्रथम चरण ओडीएफ खुले में शौच मुक्ति के लिए भरदील ओझा ने व्यक्तिगत तौर पर घरों में शौचालय निर्माण के लिए लोगों को प्रेरित किया। जन जागरूकता के इस उत्कृष्ट कार्य के लिए भरदील ओझा को लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान के मिशन निदेशक, ग्रामीण विकास विभाग सचिव, तत्कालीन बिहार के उप मुख्यमंत्री द्वारा प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित भी किया गया। और वहीं हमारी दूसरी जो अतिथि हैं वो हैं जूली देवी, आप मुखिया हैं लखीसराय नूनगर पंचायत की। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम में।
जी हाँ, जी हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग यहाँ बुलाए हम लोगों को, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को।
जूली देवी जी भी अपने पंचायत में काफ़ी बड़े पैमाने पर स्वच्छता को लेकर कार्य कर रही हैं। आइए देखते हैं कि किस तरीके से जूली जी अपने क्षेत्र में कार्य कर रही हैं।
स्वच्छता के प्रति लोगों में जागरूकता फैलाने के लिए शहर से लेकर गांव तक और प्रखंड से लेकर पंचायत तक स्वच्छता अभियान चलाया जा रहा है। लखीसराय नूनगढ़ पंचायत की मुखिया जूली देवी अपने पंचायत के लोगों को स्वच्छता ही सेवा अभियान से जोड़ रही हैं और लोगों को स्वच्छता के प्रति जागरूक कर रही हैं। स्वच्छता के लिए और पर्यावरण के महत्व को समझाने के लिए जूली जी सड़क किनारे और अपने आसपास के क्षेत्र में पौधे भी लगा रही हैं। जूली जी 2016 में नूनगढ़ की मुखिया बनी और अब तक मुखिया के रूप में अपने क्षेत्र के लिए काम कर रही हैं। जूली जी 2019 में मिसेज उत्तर प्रदेश रहीं और उसके बाद लखनऊ में आयोजित ब्यूटी पेजेंट में मिसेज इंडिया आइकॉन का खिताब भी जीता। फिलहाल जूली जी स्वच्छता, साफ सफाई और खुले में शौच के उन्मूलन को लेकर लोगों को जागरूक कर रही हैं। बहुत बड़े पैमाने पे ये एक अभियान चल रहा है, ये एक मुहिम के तहत चल रहा है कि जिस तरीके से पूरा देश स्वच्छता को लेकर एकजुट हो रहा है। शुरुआत, पहला कदम हमारे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मोदी जी ने शुरुआत की और उसके बाद पूरा देश इस अभियान से जुड़ गया। सबसे पहले भरदिल जी आपसे जानना चाहूँगी मैं कि किस उद्देश्य के तहत स्वच्छता ही सेवा अभियान चलाया जा रहा है, उद्देश्य क्या है?
जी, सबसे पहले तो आपको धन्यवाद। हम बताना चाहेंगे कि जो स्वभाव स्वच्छता, संस्कार स्वच्छता, स्वच्छता ही सेवा जो चल रहा है अभी पखवाड़ा, ये स्वच्छ भारत मिशन जो हमारा 10 साल अभी पूरा कर चुका है, तो स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के 10 साल पूरे होने के उपलक्ष्य पर ये स्वच्छता पखवाड़ा चलाया जा रहा है और प्रतिवर्ष ये चलाया जाता है। इसमें क्या स्वच्छता पखवाड़ा के अंतर्गत हुआ है कि जितने भी सीटीयू हैं, क्लीन टारगेट यूनिट जितने भी हैं पूरे भारतवर्ष में, उन टारगेट को चिन्हित किया गया है सभी ऑल ओवर इंडिया में हर जगह, और उनको सफाई किया जा रहा है। जन भागीदारी के अंतर्गत उनका भी इवेंट क्रिएट करके और उनको भी जन भागीदारी के तहत में सबको सम्मिलित किया गया है कि सभी लोग इसमें सम्मिलित हों, किस तरह से हम लोग हर जगह से कचरे को मतलब समाप्त कर पाएँ और हमारा भारत किस तरह से स्वच्छ और सुंदर दिखे। यही तो चल रहा है अभी फ़िलहाल हम लोग के साथ में।
मतलब मेन उद्देश्य यही है कि हमारे पूरे भारत को साफ सफाई से पूरी तरह से जोड़ देना है और हर एक व्यक्ति अपना सहयोग दे इसमें।
जी, जी, जी।
आपसे जानना चाहूँगी, आप चूँकि मुखिया हैं अपने क्षेत्र की, किस तरीके से ये अभियान आपके क्षेत्र में चल रहा है स्वच्छता ही सेवा?
बिल्कुल, बिल्कुल। जी, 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 जी। देखिए, जब हम पहली बार मुखिया बने थे अपने पंचायत में 2016 में, तो हमारे पंचायत की स्थिति बहुत ही निंदनीय थी। वहाँ शौच के लिए लोग या तो नदी के साइड जाते थे या तो रोड पे जाते थे। तो हमने उस चीज़ को सबसे पहले सोचा कि सबसे पहले इस चीज़ को हटाया जाए। इसके लिए हम लोगों ने शौचालय बनवाने का ठान लिया और करीब-करीब 2-3 साल में हमने शौचालय बनवा भी दिया। अब स्थिति इतनी अच्छी है कि मतलब गाँव देखने में बहुत ही सुंदर लगता है, बहुत ही प्यारा लगता है और सब, सभी लोग का आदत में भी सुधार हो गया है।
हम्म, हम्म।
सभी लोग शौचालय का उपयोग भी कर रहे हैं। एक तो शौचालय का हो गया, दूसरा हो गया कि कूड़ा कचरा जितना भी निकलता है वहाँ से, उसके लिए जितने भी स्वच्छता कर्मी का बहाली हुआ है, उनके थ्रू पूरे वार्ड में घूमा जाता है और कचरा कचरा को कलेक्ट किया जाता है। उसके बाद उसको डब्ल्यूपीयू में रखा जाता है और इस तरीके से कार्य चल रहा है और बहुत ही अच्छी तरीके से काम हो रहा है।
चलिए, यानी कह सकते हैं ये जो मुहिम है इसमें खुद जूली जी जुड़ी हुई हैं और इसके अलावा जो आसपास के जितने भी ग्रामीण क्षेत्र के लोग हैं वो बड़े पैमाने पर कार्य कर रहे हैं। भरदिल जी, आपसे समझना चाहूँगी खासकर शौच को लेकर, क्योंकि जब हमारा शरीर स्वस्थ रहेगा, हमारा मन स्वस्थ रहेगा, समाज स्वस्थ रहेगा, तो इसके लिए बेहद आवश्यक है कि मुहिम जो है वो तेज़ी से चलाया जाए। आप किस तरीके से शौच को लेकर आपका जो बिहार लोहिया जो अभियान है वो किस तरीके से चला रहा है?
जी मैडम, बताना चाहेंगे हम कि लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान के अंतर्गत जब हम लोगों ने इसका आगाज़ प्रधानमंत्री के द्वारा 2 अक्टूबर 2014 को जो प्रारंभ किया गया था, तब से बिहार में भी ये अभियान चलाया जा रहा है।
बिल्कुल।
और <clears throat> उस समय फर्स्ट फेज में हम लोग ओडीएफ की बात करते थे, ओपन डेफिकेशन फ्री की बात करते थे, खुले में शौच की मुक्ति की बात करते थे। तो उस समय सबसे बड़ी समस्या थी कि लोगों में व्यवहार परिवर्तन, ये कैसे लोगों में परिवर्तन आए कि लोग शौचालय स्वयं बनाएं और स्वयं उसका प्रयोग करें।
प्रयोग करें।
तो हम लोगों ने सुबह सुबह जो मॉर्निंग इवनिंग फॉलोअप होता है या ग्रामीणों में व्यवहार परिवर्तन को लेकर हम लोगों ने बहुत सारे मुहिम चलाए, बैठकें की, रात्रि चौपाल किया, रैलियां निकाली, उसमें जीविका दीदियों को भी शामिल किया। आ, आ, क्या बोलते हैं वो जो धार्मिक होते हैं, जो गुरु होते हैं, जैसे हो गए हमारे पंडित जी हो गए या मौलाना साहब हो गए, तो उन सभी लोगों को हम लोगों ने सम्मिलित किया कि वहाँ से मैसेजिंग हो और सभी लोग शौचालय के विषय में समझे कि नहीं भाई शौचालय होना ज़रूरी है। और क्यों ज़रूरी है भाई, ये सम्मान है किसी के लिए, जो हमारी माताएं बहनें हैं उनके लिए एक सम्मान का विषय है। और शौचालय का होना होना ही नहीं है सिर्फ, वो आज शायद वो अभी समझ नहीं पा रहे हैं लोग उसको, और जितने लोग समझ पाए हैं, जहाँ तक संभवतः मुझे लगता है कि आज भी एक लाख बीस हज़ार बच्चों जो प्रतिवर्ष जो मर जा रहे हैं डायरिया की वजह से, उन्हें हम सुरक्षित कर रहे हैं।
तो शौचालय का बनना बनना ही नहीं है, और हम लोग शौचालय पर काम कर रहे हैं जिसमें लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान का अहम योगदान रहा है, जिसमें सरकार के द्वारा ग्रामीण क्षेत्रों में प्रोत्साहन राशि दी जाती है। शौचालय के उपरांत, बनने के उपरांत सरकार के द्वारा बारह हज़ार रुपया प्रोत्साहन दी जाती है और उनको अवेयर किया जाता है कि भाई आप भी दूसरे लोगों को जोड़ें और इस अभियान में सम्मिलित करें। तो एक आपाधापी होती है समाज के अंदर, आप देखे होंगे कि समाज में आपाधापी होती है, फलाना ने बना लिया तो मोहन भी बना लेगा, फिर सोहन भी बना लेगा, तो ये क्रमशः बढ़ता चला जाता है और गांव ओडीएफ हो जाता है।
हम्म, हम्म।
तो पहले चरण में व्यक्तिगत तौर पर ये शौचालय बने और 2 अक्टूबर 2014 से 2 अक्टूबर 2019 तक ये पाँच साल का जो क्रम था, इसमें हम लोग व्यक्तिगत तौर पर शौचालय ही बना रहे थे और सभी उन परिवारों के द्वारा जिनके द्वारा शौचालय का स्वयं निर्माण किया गया, निर्माण उपरांत उनको बारह हज़ार रुपया सरकार के द्वारा प्रोत्साहन राशि दी गई।
बिल्कुल, मतलब लोगों में ये सोच जो है वो बढ़े, यानी जब हम बात करते हैं अपने शरीर की, अपने जीवन की, तो हमारे आसपास स्वच्छता का होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। लोगों में जागरूकता को फैलाना ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और लोहिया बिहार स्वच्छ अभियान जो है वो इसी के तहत कार्य कर रहा है। जूली जी, थोड़ा आपके बारे में जानना चाहूँगी।
बिल्कुल, बिल्कुल।
जब हम स्वच्छता की बात करते हैं तो उससे पेड़ पौधे भी जुड़े होते हैं, यानी हमारे वातावरण का स्वच्छ रहना बेहद आवश्यक है।
जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल।
इस ओर आप क्या कार्य कर रही हैं?
देखिए पेड़ लगाना तो बहुत ही ज़रूरी है और इसमें 2016 से ही हम लोग इस मुहिम को चालू किए हुए हैं और बहुत अच्छी तरीके से कर रहे हैं। तो हम लोग पेड़ लगाते आ रहे हैं और लगा रहे हैं। हर साल हम लोग कोशिश करते हैं कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाएँ ताकि आने वाला जो जनरेशन है इसका लाभ ले सके। तो इसके लिए हम लोग बहुत अच्छे अच्छे कार्य कर रहे हैं, हर जगह पेड़ लगा रहे हैं। जहाँ व्यक्तिगत रूप से भी अगर लोग कह रहे हैं कि हमें हमारा ज़मीन में भी आप पेड़ लगाइए, तो वहाँ भी हम लोगों ने पेड़ लगाने का काम किया है।
बिल्कुल, एक छोटे से विराम के लिए रुकते हैं।
नारी नारायणी है, समाज की सच्ची शिल्पकार है, ममता, प्रेम, धैर्य की धार है, सृष्टि का सौंदर्य है स्त्री, जीवन का संगीत है स्त्री, निडर है, लीडर है। हर स्त्री को चाहिए उसके हिस्से की जमीन और एक खुला आकाश। देखिए महिला सशक्तिकरण पर आधारित कार्यक्रम खुला आकाश, सोमवार से शुक्रवार लाइव दोपहर 12 बजे सिर्फ डीडी बिहार पर।
बिल्कुल।
अगर हम बात करें भरदिल जी, ख़ास तौर पे जो जिस मिशन से आप जुड़े हुए हैं, अभियान से आप जुड़े हुए हैं, लोहिया बिहार स्वच्छ अभियान से, ये किस तरह से कार्य कर रहा है? खासकर लोगों में जागरूकता की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आज भी हम देखते हैं लोग कई बार कचरा अपने आसपास फेंक देते हैं, हालांकि नगर निगम के द्वारा भी कचरे का कचरे की गाड़ियां हैं वो जाते हैं, डब्बे जाते हैं, बावजूद इसके जागरूकता की थोड़ी कमी अभी और भी है लोगों में।
जाती है।
इस ओर किस तरीके से अभियान चलाया जा रहा है?
जी, जागरूकता को लेकर बड़े पैमाने पर कार्य किया जा रहा है लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान के अंतर्गत, जिसमें प्रत्येक गांव में स्वच्छता पर्यवेक्षक पहले स्वच्छाग्रही थे, उसके बाद उनको स्वच्छता पर्यवेक्षक के रूप में प्रति पंचायत एक रखा गया है, जो प्रतिदिन अपने वार्ड में या पंचायत के अंतर्गत जा जाकर हर घरों में जागरूकता का काम ही करते हैं। और प्रति वार्ड स्वच्छता कर्मी भी हैं जो इस बात को, जैसे कि आपने कहा कि कूड़ा कचरा लेने जा रहे हैं, अरे कूड़ा कचरा वाला वो नहीं है, जो देने वाले हैं वो कूड़ा कचड़े वाले हैं।
बिल्कुल।
तो <clears throat> ये समझने की परिभाषा है कि भाई कूड़ा कचरा वाला है कौन।
बिल्कुल।
तो यहाँ पर हम लोग प्रतिदिन यही काम कर रहे हैं कि प्रत्येक घर में माताएं बहनें के पास जाते हैं और उन्हें कहते हैं कि माता जी ये चीज़ है और ये चीज़ करना है। अभी लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान के अंतर्गत प्रत्येक पंचायत के प्रत्येक घरों में हम लोगों ने ठोस तरल अपशिष्ट प्रबंधन के अंतर्गत दो बाल्टी का वितरण किया गया है, दो बकेट। तो उसमें आपको एक गीला है और एक सूखा सूखा कचरा है।
सूखा का कचरा रखा जाए।
तो उस गीले और सूखे कचरे का प्रबंधन ग्राम स्तर पर सम्मानित मुखिया के द्वारा किया जा रहा है, उसकी निगरानी की जा रही है सतत, और उसमें जीपीआईसी की अहम भूमिका है। और जीपीआईसी के बाद प्रखंड की भी अहम भूमिका है, जिला स्तर पर भी बहुत बड़ी भूमिका है, और पूरी मॉनिटरिंग चैनल सिस्टम इसका बना हुआ है कि एक स्वच्छता पर्यवेक्षक वो पूरी मॉनिटरिंग कर रहा है अपने कर्मियों का, प्रत्येक घरों से कहाँ से कचरा का कलेक्शन होगा, किस रूट मैप चार्ट बना हुआ है, वो कचरा फिर आपको ई रिक्शा, पैडल रिक्शा के माध्यम से डब्ल्यूपीयू पर आता है, अपशिष्ट प्रसंस्करण इकाई, अपशिष्ट प्रसंस्करण इकाई उसको बोलते हैं। वहाँ पर कचरे का पृथक्करण किया जाता है, फिर कचरे का छटनी किया जाता है कि हमारा गीला कौन सा कंपोनेंट है और कौन सा सूखा कंपोनेंट है, और गीले कंपोनेंट में भी हम किस चीज़ से खाद को बना सकते हैं। तो वहाँ पर एक नाडे विधि से खाद बनाने का भी प्रोसेस चल रहा है, जो ग्रामीण क्षेत्रों में जैसे रासायनिक खादों का प्रयोग करके हम लोग देख रहे हैं कि दिन प्रतिदिन हमारा जो भूमि की उर्वरकता शक्ति है वो घटती जा रही है। तो उसमें क्या हो रहा है कि हम लोग जैविक खाद को प्रमोट कर रहे हैं कि जैविक खाद को हम लोग उसका उपयोग करें, और वो तो आपके ही कचड़े से हम लोग जैविक खाद बना रहे हैं और फिर उसी खाद को पुनः आपके पास में ही सस्ते दरों पर उन्हीं ग्रामीण में किसानों को वितरण किया जा रहा है।
सेल किया जाए। बिल्कुल, बिल्कुल।
जूली जी, आपसे थोड़ा मैं समझना चाहूँगी, आपने शौचालय का जिक्र किया कि जब आप बनी थी मुखिया तब दो या तीन घरों में शौचालय हुआ करते थे और मतलब दो से तीन साल के अंदर अब लगभग सारे घरों में हो चुके हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। जी, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। सारे घरों में वैसे बिल्कुल, बिल्कुल।
शौचालय तो बना दिया जाता है, लेकिन उसका रख रखाव, साफ सफाई और उसका यूज़ यानी इस्तेमाल, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि कई बार हम देखते हैं कि शौचालय बनने के बाद भी लोग खुले में शौच करते हैं।
जी, जी।
गाँव में जब सुदूर क्षेत्रों में जाते हैं तो ऐसा आज भी देखा जा रहा है।
बिल्कुल।
इसे लेकर किस तरह का मुहिम चलाया जा रहा है?
अ, देखिए ये इसको लेकर भी मुहिम चलाया गया, क्योंकि सबसे पहले तो शौचालय बनवा दिए, लेकिन होता है ना व्यवहार परिवर्तन नहीं हुआ। तो उसके लिए हम लोगों ने घर-घर जाकर देखा कि आखिर शौचालय हम तो बनवा दिए हैं, आखिर उपयोग हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो कहीं-कहीं हम लोगों को ये भी देखने के लिए मिला कि जो चारा लाया जा रहा है जानवरों के लिए, वो शौचालय में रख दिया गया है या फिर कहीं-कहीं अ, वो उपला होता है ना गोइठा, उसको रख दिया गया है। तो हम लोग घूम-घूम कर अ, इ इसका निरीक्षण किए। उसके बाद सब लोगों को समझाए हम लोग कि देखिए इस चीज़ अ, का उपयोग मतलब अपने इज़्ज़त प्रतिष्ठा के लिए कीजिए, बाहर मत जाइए और यहाँ चारा रखने की जगह नहीं है, यहाँ उपला रखने की जगह नहीं है। तो बहुत समझाया गया। शुरू के दिनों में मैडम बहुत दिक्कत हुई। हम हमें भी मॉनिटरिंग करना पड़ा। ऐसा स्थिति आया कि रात में अ, घूमना पड़ गया, जिस टाइम जाने का टाइम होता है, उस टाइम जाना पड़ गया। फिर बहुत लोगों को रखे हम लोग के मॉनिटरिंग के लिए, वो व्हिसिल अ, रखना पड़ता था अ, क्योंकि जब लोग आए लोटा लेके तो उस टाइम लगे कि हाँ, यहाँ पे निगरानी के लिए लोग हैं। तो वो लोग क्या करते थे कि व्हिसिल बजाते थे और रोकते थे। तो शुरू के दिनों में बहुत ही दिक्कत हुई थी।
हैं।
तो अभी स्थिति काफ़ी अच्छी है।
बिल्कुल, कह सकते हैं कि कोशिशें रंग ला रही है, पंचायत स्तर पर हो या फिर प्रखंड स्तर पर हो, हर तरफ कोशिशें की जा रही हैं और ये कोशिशें रंग ला रही हैं।
रंग ला रही है।
लोग समझ रहे हैं कि खुले में शौच करना उनके स्वास्थ्य के लिए, समाज के लिए कितना हानिकारक हो सकता है।
कितना हानिकारक है।
भरदिल जी, इस बार का जो हमारा स्वच्छता ही सेवा का जो थीम है वो है स्वभाव स्वच्छता संस्कार स्वच्छता। इस थीम के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे, उद्देश्य क्या है इस थीम का?
देखिए, स्वभाव स्वच्छता, संस्कार स्वच्छता से ही आप समझ रहे हैं, स्वभाव मेरे तक ही निहित है। यदि कोई बात होगी तो मुझे लोग बोलेंगे क्योंकि मेरे स्वभाव में है, लेकिन संस्कार परंपरागत चलता है। यदि हम आज अपने बच्चे को दे दें कि नहीं भाई ये रखना है, तो उस वो क्या कहेगा कि मेरे पिता के द्वारा मिला ये। तो ये चीज़ें हम लोग संस्कार में डालना चाहते हैं कि स्वभाव के साथ साथ संस्कार। और दूसरी चीज़ें हैं कि हम लोग चाहते हैं कि पूरा भारतवर्ष आज कूड़े कचड़े का जो ढेर लगा हुआ है, अंबार है, वो साफ हो जाए, वो कहीं नहीं दिखे और ये हमारे जहम में आ जाए।
कि हमें इसको साफ कर देना है और ना ही हमें गंदा करना है और ना ही गंदा करने देना है।
करने देना है।
बस इसी के साथ धन्यवाद।
बिल्कुल, मतलब खुद को भी साफ रखना ही है, अपने आसपास के जो क्षेत्र हैं, जो जगह हैं, उसे तो साफ रखना ही है। कोशिश ये करनी है कि हमारे साथ जितने भी लोग जुड़ते जाएं, उन्हें भी हम बताएं कि आप अपने स्वभाव में, अपने संस्कार में इस चीज़ को शामिल करिए। ये सिर्फ एक दिन की कोशिश नहीं, बल्कि ये इसे अप, आपको अपने हैबिट में शामिल करना होगा। यदि आप रोज़ थोड़ी-थोड़ी सफाई करते रहेंगे तो शायद गंदगी कभी हमारे आसपास रहेगी ही नहीं।
रहेगी ही नहीं, बिल्कुल, बिल्कुल।
आपसे समझना चाहूँगी जूली जी कि अगर हम बात करें ख़ास तौर पे जो पशुओं के मल होते हैं वो भी हमारे वातावरण को दूषित करते हैं, इस ओर किस तरीके से आप और आपकी टीम कार्य कर रही है?
बिल्कुल, बिल्कुल। अ, जैसे ग्रामीण इलाका में जितने भी किसान भाई होते हैं, सभी लोग लगभग गाय भैंस जो भी है अ, रखते ही हैं। तो उसका जो गोबर होता है, उसके लिए हम लोग अभी अ, गोबर अ, खाद का खाद बना रहे हैं, वहाँ प्लांट हम लोगों ने लगवाया है, जिसमें कि सभी किसान भाइयों से गोबर कलेक्ट किया जाएगा और कलेक्ट करके उसमें अ, गैस बनाया जाएगा, बायोगैस और उसके बाद हर घर में पाइपलाइन अ, दिया जाएगा, जिससे कि वो लोग ईंधन के रूप में उसका उपयोग करें।
खाद बना रहे।
तो इससे क्या होगा कि अभी अ, हमारे अ, प्रधानमंत्री जी हर घर उज्ज्वला योजना चलाए हैं, तो ये होता है कि सब सभी के पास आर्थिक रूप से उतनी मजबूती नहीं होती है जिससे कि वो सिलेंडर भरवा पाए, तो एलपीजी नहीं अ, ये कर पाते हैं।
हम्म, हम्म।
तो अ, हम लोग सोच रहे हैं कि वो अगर पाइपलाइन हर घर में चला जाए और सभी के घर में ईंधन पहुँच जाए, तो आर्थिक रूप से वो लोग मजबूत होंगे, वहाँ कम पैसों में उन लोगों का अ, ईंधन आ जाएगा और वो लोग खुश होंगे। तो ये कार्य किया जा रहा है। बिल्कुल।
आपसे जानना चाहूँगी भरदिल जी, 2014 में हालांकि स्वच्छता अभियान की शुरुआत हुई, 2017 में आप जुड़े लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान से, 2024 अभी चल रहा है, बदलाव आपने क्या देखा इतने दिनों में?
जब हम जुड़े थे उस समय तो कोई बदलाव नहीं था और समुदाय में समुदाय में यही सोच थी कि हमें बाहर जाना है, शौचालय की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये पीढ़ी दर पीढ़ी चला आ रहा है, तो लोगों के जहन में है कि भाई खुले में ही शौच करना है और इससे कुछ होने वाला नहीं है।
नहीं है।
<clears throat> जब हम इस मुहिम से जुड़े तो हमें लगा कि नहीं, लोगों को लग रहा है जागरूक करना चाहिए। लोगों के बीच में ये पता ही नहीं है कि उनके खुले में जाने से होता क्या है और इससे उन्हीं को कितना परेशानी है। तो जब हम इस मुहिम से जुड़े और ग्रामीण क्षेत्रों में हम गए, उन क्षेत्रों में जहाँ पर शौचालय विहीन परिवार हैं, मतलब गांव का गांव विहीन, मतलब इस तरह से दिख रहा है, तो वहाँ पर हम लोगों ने जब बैठक की ग्रामीण क्षेत्रों में, तो बहुत सारी माताएं बहनें आती हैं, तो उटपटांग टाइप के सवाल भी करते हैं लोग, आप ही को बहुत ज़्यादा जल्दी है, क्या ज़रूरत है शौचालय बनाने की, वगैरह वगैरह। और जिस क्षेत्रों में ज़्यादा विरोध होता है वहीं पर लोग इसको अपनाते भी हैं बहुत जल्दी, आपका विरोध करेंगे बहुत, मतलब ज़बरदस्त तरीके से विरोध करेंगे और फिर उस चीज़ को अपना भी लेंगे।
हम्म हम्म।
तो हमने यही देखा कि ग्रामीण क्षेत्रों में जहाँ भी हम लोग गए शौचालय के लिए बात करने के लिए, उनके विषय पर चर्चा करने के लिए, तो वहाँ पर बहुत विरोध हुआ। लेकिन अंततगत्वा क्या हुआ कि वहाँ पर हम लोग जो विरोध करता है उसी को पकड़ लेते हैं। मतलब हम लोग ये टारगेट में रहता है कि जैसे ये माता जी हैं जो लग रहा है कि नहीं नेता टाइप की दिख रही हैं और ये विरोध हमारा कर रही हैं, तो इनको पकड़ा जाए और इन्हीं के साथ में उसको आगे बढ़ाया जाए। और उनको हम लोग कन्विंस कर लेते थे और वहाँ पर यही स्थिति होती थी कि वो मतलब एक होता ना लीडर टाइप का, जेन्युइन जो नेचर से ही नेता टाइप के होते हैं, तो उस तरह के लोग हमें मिल जाते हैं और वहाँ पर इस तरह का कारवां बन जाता है, जहाँ विरोध होता है वहीं पर कारवां बनता है और वो चलता चला जाता है। मतलब इस तरह से आग लगती है कि नहीं भाई शौचालय तो होना चाहिए। उनको सिर्फ पता नहीं था कि आज तक ये शौचालय की वजह से आज भी हम लोग क्या कर रहे हैं और कहाँ पर खड़े हैं। इस चीज़ का जब आभास हो जाता है तो वो शौचालय तुरंत बनना प्रारंभ हो जाता है और ये बढ़ता चला जाता है। हमने तो यही एहसास किया है और आप देखे भी होंगे आजकल पहले की अपेक्षा और अभी की अपेक्षा जो हम जो देख पा रहे हैं, तो पहले क्या होता था, सड़क के दोनों किनारे आपको दिखेगा मल, मानव मल आपको दिखता था, लेकिन अभी वो चीज़ नहीं है, मतलब वो गायब हो चुका है। क्योंकि हम लोगों ने क्या किया कि व्यक्तिगत तौर पर तो शौचालय बने ही बने, जो आर्थिक रूप से कमजोर जो लोग थे, भूमिहीन थे, उन लोगों को चिन्हित करके वहां पर सामुदायिक स्वच्छता परिसर का निर्माण कराया गया ग्रामीण क्षेत्रों में। प्लस में हम लोगों ने ये भी देखा कि जो शौचालय जो बने, दो अक्टूबर 2014 से जो शौचालय ग्रामीण क्षेत्रों में बने और इस पाँच साल के दरमियान में जो शौचालय टूट फूट जाते हैं यदि उनकी मरम्मती के लिए है, तो उसको जो शौचालय प्रयोग से बाहर हुए उनकी मरम्मती के लिए ग्राम पंचायत में उनकी एंट्री कराते हुए उनको भी प्रोत्साहित किया गया कि लीजिए आपको ऑपरेशन और मेंटेनेंस के लिए भी पाँच हज़ार रुपया ग्राम पंचायत के द्वारा दी जा रही है।
दिया जाए।
तो इस नज़रिए से लोगों का व्यवहार में परिवर्तन हुआ कि नहीं भाई ये तो सरकार सरकार बहुत अच्छा काम कर रही है कि हमारी सुरक्षा और सम्मान के लिए शौचालय भी दे रही है, प्लस में ऑपरेशन मेंटेनेंस के लिए भी उसकी बात की जा रही है, और अब तो गीले कचरा और सूखे कचड़े का भी प्रबंधन हो चुका है। तो अब तो लोगों को दिमाग में एकदम दूसरी बात आ गई है कि नहीं भाई अब लग रहा है कुछ बदल रहा है, कुछ हो रहा है। तो अब लोग स्वच्छता के प्रति जागरूक हो चुके हैं और घर में ही लोग पृथक्करण कर रहे हैं, क्योंकि जो दो बाल्टियां हम लोगों ने दी है, एक हरे रंग का और एक ब्लू रंग का, उस बाल्टी में लोग ग्रामीण क्षेत्रों में ही अलग अलग गीला और सूखा कचड़े का प्रबंधन कर रहे हैं। यहाँ तक कंपोस्टिंग की बात हो रही है, वो घरेलू क्षेत्र पर मतलब अपने घर पर कंपोस्टिंग कर रहे हैं, ठीक है, और पंचायत स्तर पर भी हो रहा है, उसका कंपोस्टिंग हो रहा है। जैसा कि मैडम के द्वारा बताया गया कि मानव मल, पशु मल का जो प्रबंधन है, पशु मल के प्रबंधन में भी सम्मानित मुखिया जी का बहुत बड़ा रोल रहा है।
पशु मल का।
इनके ग्राम पंचायतों में एक वो बन रहा है गोवर्धन प्लांट,
गोवर्धन प्लांट।
हम्म, हम्म।
जिसके अंतर्गत इन्होंने बताया कि वो कनेक्शन करके, तो ये बहुत बड़ा चीज़ है, अचीवमेंट है कि भाई इस तरह से लोगों को लाभान्वित भी किया जा रहा है और कचड़े से धन को कमाया जा रहा है।
हम्म, हम्म।
हाँ जी।
बिल्कुल, यानी कि बदलाव की जो बयार है वो अब दिख रही है, लोग समझ रहे हैं। थोड़ा मुश्किल ज़रूर है लोगों को समझा पाना, लेकिन लोग एक बार समझ जाते हैं तो फिर अपने आसपास के लोगों को बड़ी जल्दी समझाना शुरू कर जाते हैं और तब वो बदलाव दिखना शुरू हो जाता है। जूली जी, मैसेज के रूप में आप क्या कहना चाहेंगे महिलाओं को?
हम जितनी भी माताएँ एवं बहनें हैं, सभी से कहना चाहेंगे कि इस स्वच्छता में आप लोग का महत्वपूर्ण योगदान रहा है और आगे भी हम आशा करते हैं कि आप लोग इसी तरीके से हमारा साथ दीजिएगा।
बिल्कुल, भरदेल जी, आप क्या चलते चलते मैसेज देना चाहेंगे स्वच्छता ही सेवा पखवाड़ा को लेकर?
स्वच्छता ही सेवा पखवाड़ा के अंतर्गत तो ये तो सरकार का एक अभियान है, हम सरकार को नहीं लेंगे, हम स्वतः अपने आप को लेंगे कि मेरे आस पड़ोस गंदगी ना हो। स्वयं की स्वच्छता तो एक निहित स्वच्छता होती है, हमें समाज की स्वच्छता चाहिए, हमें पूरे वातावरण की स्वच्छता चाहिए। हम चाहेंगे सभी लोगों से आगाज करेंगे कि सभी लोग इस मुहिम में जुड़ें और स्वच्छता को अपनाएं।
बिल्कुल, सभी इस मुहिम से जुड़े और स्वच्छता को अपनाएं। हम अपने आसपास स्वच्छ रखेंगे तो हमारा समाज स्वच्छ होगा, हमारा देश स्वच्छ होगा।
हमारा देश स्वच्छ होगा।
उम्मीद करती हूँ हमारा आज का कार्यक्रम आप सभी को पसंद आया होगा और आप सबने बहुत अच्छी बातें कही भरदेल जी और साथ ही साथ जूली जी, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत
बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद आपका इस कार्यक्रम में भाग लेने के लिए।
जी।
दोस्तों, स्वच्छता से जुड़े, अपने आसपास साफ सफाई पे बेशक ध्यान दें और तभी आप स्वस्थ भी रह पाएंगे। उम्मीद करती हूँ हमारा कार्यक्रम आज का आप लोगों को पसंद आया होगा। हमारे कार्यक्रम से जुड़े कोई भी सुझाव हो तो आप हमें ज़रूर बताएं और उसके लिए हमारा ईमेल आईडी नोट करें। हमारा ईमेल आईडी है director D D K Patna at the rate of Gmail dot com. और इसी के साथ Khula Akash की पूरी टीम को दे इजाज़त। नमस्कार।
नमस्कार।